सतना तले के आमर पाटन थाना शेत्र के अंतरगत पाल बच्छुडा के पास NH30 के नाशनल हाईवे 30 पर बने टोल प्लाजा में दादागिरी का एक मामला सामने आया है बताया गया है के करीब 11 बच के 50 मिनिट के आसपास पूर्वधान सभा उपादिक शुराजींद्र सिंग की गाड़ी टोल प्लाजा से गुजरी लेकिन फास्ट एग रीड होने में टेक्निकल समस्या निके टेक्निकल इशू आने के कारण टोल कर्मियों से विवाद हो गया दरसल आरूप लगाया गया है के पूर्वधान सभा उपादिक्ष राजींद्र सिंग की गाड़ी के आगे चल रहा अन गाड़ी का पास्ट एग रीड होने में ताक्निकी समस्या आ रही थी इस प्रक्रिया में समय लगने पर पूर्वधान सभाव पाद्यक्ष राज़िंदर सिंग के गनमैन और पी ए ने ऑपरेटर आरती से जाती वाचक शब्दों का प्रयोग किया और अब शब्दों का प्रयोग करिया आपको बता दे साथ या ने ऑपरेटर को गेट खोलने की धमकी भी दी गए और गेट ना खोलने पर पूर्वधाद्यक्ष के साथियों ने मारपीट कर दी वहीं आप पूर्य गटना करम CCTV फोटज में कैद हो गया है जो कि आप TV स्क्रीन पर देख रहे हैं इतना ही नहीं गटना करम के बाद राजे इंदरा सिंग टोल प्लाजा स्थल पर धरने पर बैट गया है जुसे काफी समय तक च्वक्का जाम लगा रहा है आपको बता दें यात्री परिशान होते रहे कुछ महिला यात्री बार बार जाम खोले जाने की पूर्वपाध्यक शुसे निवेधन भी कर रही थी लेकिन राजे इंदरा सिंग ने उनकी एक न मानी गटना की जानकारी मिलते ही समर्थकों ने गटना स्थाल पर पहुँचका टोल प्लाजा में तोड़ फोड कर दी टोल कर्मियों के साथ मार पीट भी की गई साथ ही टोल बूत पर रखे कैश को भी लूट लिया गया मामले को लेकर टोल कर्मियों द्वारा थाने में CCTV फोटेज के साथ आवेदन दिया गया है लेकिन अब तक किसी भी तरह की कोई भी कारवाई नहीं की गई है